दोस्तो अगर गलती से फेविक हमारी आग में चली गई तो क्या होगा? क्या हमारी आग चिपक जाएगी? या हमारी आग खराब हो जाएगी? और हम अंध्य हो जाएगी? ऐसा ही कुछ आप सोच रहे हो तो इसकी असलियत में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये तो दोस्तो आपको पता ही होगा कि अगर फेविक हमारी उंगलियों में चिपक जाती है तो बड़ी ही मुश्किल से अलग होती है अब हम बात करते हैं कि फेविक हमारी आखों में चली गई तो क्या होगा दोस्तो हमारी आखे जो होती है वो बहुत ही नाजुक होती है और अगर हमारी आख में गलती से फेविक चला जाए तो क्या होगा तो दोस्तो गवरानी की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि जो हमारी आके होती है वो अपनी सुरक्षा करने में सक्षम होती है जैसी हमारी आक में फियविक पढ़ेगा तो आसु निकलने लगेगा जिससे हमारी आके लाल पढ़ जाएगी और तुरहन भी डक्टर के पार जाना पढ़ सकता